जै श्री राम साथियों सबसे पहले आप सभी राम भक्तों को श्री राम मंदे रयोध्या में श्री राम लला के मूर्तिरूप की प्रान प्रतिष्ठा की बहुत बहुत बधाए तो साथियों आज वो शुब घड़ी आ गई है जिसने हर एक राम भक्त का 500 सालों का इंतजार खतम कर दिया है जी हाँ आज 22 जन्वरी 2024 को हर एक राम भक्त का त्याग और तपस्या रंग लाई है और हमें गर्व करना चाहिए उन राम भक्तों पर जिन्होंने अपने प्रानों का बलिदान दिया हमें गर्व करना चाहिए उन माओ पर जिन्होंने श्री राम की सेवा मे अपने लाल न्योचावर कर दिये दोस्तों श्री राम मंदिर का बनना इतना आसान नहीं था तो चलिए जानते हैं कि श्री राम मंदिर के लिए किन्हों ने अपने कुल का नाम अमर कर दिया और किन्हों ने अपने कुल का नाम कलंकित किया इस छोटी सी वीडियो के जरिये इतिहाद साक्षी है कि पुन्य भूमी भारत की गाथा भारत की अस्मिता गौरो और राष्ट्रीय स्वाभिमान के लिए विदेशी आकरांताओं से संघर्ष की महान गाथा है बर-बर आकरांताओं ने भारत की आत्मा पर चोट करने और भारत का अपमान करने के लिए हमारी संस्कृती और आस्था के केंद्रों को धस्त किया सोमनात, काशी, मतुरा और अयुध्या के मंदिरों का तोड़ा जाना आज भी भारत की स्मृतियों में जीवित है सन 1528 में आयुध्या में भगवान श्री राम के मंदिर का मुगल आकरांता बाबर द्वारा तोड़ा जाना ऐसी ही एक अच्छम में घटना थी जिसने सीधे भारत के सम्मान और आत्मा पर चोट की, कारण साफ था अयुध्या कि श्री राम के मंदिर पर आकरमन भारत की आत्मा पर आकरमन था जहां हर भारतिय के रोम रोम में राम बसते हैं वह भारत यह अपमान कैसे सहता राम मंदिर पर आकरमन भारत को आहत कर गया था विदेशी हमलावर अपनी बरबरता दिखाते गए और भारत अपने आत्म गवरों को फिर से पाने के लिए संघर्ष करता रहा। भारत राम लला की जन्म स्थान पर बाबर के नाम पर बने एक धांचे को देखता और उसे हटाने का संकल्प लेकर शक्ती संजोया करता। हिंदु समाज आत्म सम्मान के रण में डटा रहा और लगातार हमलावरों द्वारा बनाए गए बावरी धांचे को हटाने के लिए लड़ता रहा। सरयू कई बार रक्त से लाल हुई। कभी स्थानिय शाशकों ने तो कभी साधु संतों और राम भक्तों ने राम जन्म भूमी की मुक्ती के लिए अपने प्राणों की आहुते दी। हम कुछ मोर्चे हारे पर रन जीतने का संकल्प कभी कम नहीं हुआ। हिंदु समाज तलवारों से रक्त रंजित हुआ पर उसने हार नहीं माले। उसका संकल्प अजेय था। 15 अगस्थ 1947 को देश की आजादी के साथ सैकलों सालों से चले आ रहे इस संघर्ष में नई उर्जा और एक नया मोड़ है। अचानक 23 दिसंबर 1949 को बाबरी धांचे में श्री राम लला प्रकट हुआ। हजारों राम भक्त दर्शन के लिए उमड़ पड़े। तत्कालीन प्रधान मंत्री पंडित जवाहर लाल नहरू ने उत्तर प्रदेश सरकार को श्री राम लला को विवादित धांचे से हटाने का अदेश दिया। उत्तर प्रदेश सरकार ने आयोध्या के कलेक्टर को यह काम दिया और यह निरदेश भी की जरूरत पढ़ने पर विबल का प्रयोग भी करें। आयोध्या के कलेक्टर ने सरकार को उत्तर दिया कि यह नर्संहार के बिना संभव नहीं है। और फिर भी विवादित धांचे को बंद कर दिया गया कि इवल पुजारी को सेवा अरचना के लिए भीतर जाने की अनुमती थी फिर भी राम भक्त विवादित धांचे के बाहर से प्रभु श्री राम की आराधना करते रहे भारत के हिंदू समाज के लिए चनोतियां और बढ़ गए मामला अदालत में गया विवक्षी दलद्वारा अदालत में भगवान श्री राम के अस्तित्तों पर सवाल उठाई गये उनके आयोज्जा में ही जन्म लेने का प्रमान मांगा गया भारत का जन्मानस अब आहतो उठा था आजाद भारत में भी हिंदू समाज को अपनी आस्था और श्रधा के लिए संघर्ष करना पड़ रहा था चनोतियों के इस समय में सन 1984 में विज्ञान भवन दिल्ली में विश्व हिंदू परिशद ने धर्मसंसत का आयोजन किया इस संसद में देश भर के संतों ने राम जन्म भूमी की मुक्ति के लिए आवान किया और राम जन्म भूमी मुक्ति यग्य समीती का गठन किया धर्मसनसद ने राम जन्मभूमी की मुक्ति और वहां भगवान श्री राम की भव्य मंदिर बनाने के भारत के जन्मानस के संकल्प को फिर से दोराया विश्वे हिंदू परिशत के नेत्रित्व में मंदिर निर्मान के लिए पूरे देश में अभूत पूरवा अंदोलन की शुरुआत हुई श्री राम जन्मस्थली मुक्ति यग्य समिती के साथ देश भर में राम जानकी की रथ यात्राएं निकली राम लीलाओं में राम कथा के माध्यम से भारत का आम जन्थ फिर से चुटा अब सब के मन में एक ही प्रण था एक ही लक्ष था अयोध्या में जन्म भूमी पर भगवान श्री राम की भव्य मंदिर का निर्मान सन 1989 में विश्व हिंदू परिशद द्वारा गाउं गाउं से राम शिला पूजन करके अयोध्या भेजी गई दो लाग पचटर हजार गाउं से राम शिलाएं अयोध्या पहुंची भव्य राम मंदिर के शिला नियास का निर्णे हो पुझ्य संत महात्माओं और हिंदू समाज के अन्य प्रमुख नेताओं के निर्णे के अनुसार अनुसूचिक जाती के प्रमुख नेता श्री कामेश्वर चौपाल ने 9 नवंबर 1989 को मंदिर निर्मान का पहला पत्त का राम जन्म भूमी पर मंदर निर्मान के लक्ष की पूरती के लिए सन 1990 में सो मनाथ से अयुध्या के लिए श्री लाल कृष्ण आडवानी ने रथ यात्रा की शुरुवात की देश में जन भावनाओं का ज्वार उबढने लगा श्री लाल कृष्ण आडवानी के रथ यात्रा के साथ साथ मंदर के लिए जन समर्थम बढ़ने लगा और छदम सेकुलर वाद बेनकाब होने लगा इस जन आंदोलन को रोकने की तमान कोशिशे हुई पर सब यह तो विश्व हिंदू परिशद ने देश वासियों से अयुध्या में जन मभूमी पर मंदर निर्मान के लिए 30 अक्टोबर और एक नवंबर 1990 को कार सेवा का आवाहन के लिए परिणाम स्वरूप लाखो रामभक्त कार सेवा के लिए देश के कोने कोने से अयुध्या आए इससे देश की एकात्मता का विराट दर्शन हुआ तार सेवकों को रोकने के लिए उत्तर प्रदेश के तक कालिन मुख्य मंत्री श्री मुलायन सिंग यादवने अयुध्या में परिंदे को भी पर्न मारने देने की घोशना की स्थितियां गंभीर हो गई अयुध्या से 100-200 किलोमीटर दूर रेल गाडियां रोक दी गई अयुध्या युद्ध भूमी बना दी गई मार्ग बंद रेल बंद चप्पे चप्पे पर पुलिस अयुध्या सैनिक च्छावनी में बदल गई राम नाम पर ऐसी पाबंदी कि अर्थी ले जा रहे लोगों तक को रोका गया क्योंकि वे राम नाम सत्य कह रहे थे लेकिन सैकडो किलोमेटर की यात्रा कर कार सेवक अयोध्या पहुचने लगे राम के गीत, गाते, होटों पर हसी और पाउं में छाले लिए राम काज के लिए राम भक्त देश विदेश से अयोध्या पहुची गए कर सेवकों पर गोल्या चे अनेक कर सेवक शहीद हुआ आजाद भारत में जन्म भूमी पर राम मंदिर के लिए कार सेवकों ने फिर एक बार अपना बलिदान दिया पर कार सेवकों ने विवादित धाचे पर भगवा फैरा ही दिया और इस तरह कार सेवा सफल हुई श्री राम जन्वभूमी आंदोलम ने भारत की सुप्त आत्मा को जगजोर कर जगा दिया विश्वे हिंदू परिशद ने फिर एक बार 6 दिसंबर 1992 को कार सेवा का आवाहन किया राम भक्तों को कार सेवा करने देने के लिए अदालत में प्रार्थना की गई पर अदालत में कोई नेड़े नहीं दिया परिणाम स्वरूप बाध्थ जैन सिक्ष स्वामिन आरण संपरदाय गायत्री परिवार हर पंथ मत विचारिक हिंदू एकत्र हो गए छूत अचूत का भेद मिटा जाती की पहचान मिटे हम सब हिंदू हम सब सिंधू बन गए राम सिंधू में जवार उठा और देखते ही देखते छे दिसंबर उननिस सो बानवे को श्री राम जन्ब भूमी से बावरी ठाचा सदा के लिए अट गया यह क्षण शौर्य न्याय और सत्यमेव जयते का क्षण था यह तो धर्मस्ततो जय का क्षण था पर संघर्ष की गाथा यहां जाकर भी नहीं रुखी छटमस सेकुलर वादिया द्वारा भारत और भगवान श्री राम के इतियास को जुठलाने के लिए अदालतों में चनौतियां का सिलसला चलता रहा जो उननीस सो पचास से चल रहा था हिंदू सीखचों के बीच से गुजरते हुए भगवान श्री राम का दर्शन करने के लिए विवश्ट यहां इस्तिती थी आजाद भारत में श्री राम और राम भगतों की पर सत्य को तो जीतना ही था आखिरकार देश के सरवोच्च न्यायले के पांच जज़ों के खंड पीठ ने नव नवंबर दो हजार उननीस को एतिहासिक निरने दिया और यह कहा कि आयोध्जा जन्म भूमी परिसर की पूरी 67 एकड़ भूमी राम लला की और न्यायले ने भारत सरकार को जन्म भूमी पर मंदिर बनाने के लिए एक ट्रस्ट बनाने का आदेश दिया सरवोच्च न्यायले के आदेश के अनुसार भारत सरकार ने पांच फरवरी 2020 को श्री राम जन्म भूमी तिर्थक शित्र नाम के ट्रस्ट का गठन किया और राम जन्म भूमी न्यास की भूमी जो सरकार द्वारा अधिक रहित की गई थी उसे ही नव निर्मित न्यास को वापस दे दिया गया। पांच अगस्त दो हजार बीस को भारत के प्रथान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने श्री राम जन्म भूमी तिर्थक शेत्र के अध्यक्ष पुझ्य महंत दृत्य गोपाल दास राष्ट्रीय स्वयम सेवक्संग के पुझ्य सरसंग चालक डॉक्टर मोहन भागवत एवं उ इस तरह लगभग पांच सव वर्षों से राम जन्म भूमे के मुक्ति के संघर्ष का पटाक्षे हुआ अपने आत्म संबान और राष्ट्रीय अस्मिता के लिए इतना लंबा संघर्ष विश्व के इतिहास में बेजोड है श्री राम भारत की आत्मा भारत की परिवाशा ह हमारे राष्ट्रीय आदर्शों और जीवन मुल्यों के प्रतिनिधी मर्याधा पूर्शुत्तम हैं जो हर हिंदू के होठों पर जन्म से मृत्य तक रहे बस यही हर हर्दे में प्रार्थना होती है राम भारतिय राष्ट्रीय स्वाभिमान और आसे तु हिमाले से समुद्र परियंत तक जन जन को एकात्मता के बंधन में बांधने वाले रक्षा सूथ रहे. अयोध्यास्थित श्री राम जन्म भूमी पर बावर का हमला वास्तव में भारत के स्वाभिमान और राष्ट्रियता पर हमला था. प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी द्वारा श्री राम जन्म भूमी पर राम मंदिर का पुन्ह निर्मान न केवल बाबरी मानसिक्ता का परावाव है बलकि संपन सुखी सुसंस्कृत सर्वशक्ति संपन स्वरास्ट का सुर्योदैफी या उस राम राज्जी की दिशा में वह कदम है जिसकी अभिलाशा राज राजेंद्र चोल किश्ट देव राए छत्रपती शिवाजी महराज से लेकर महत्मा गांती तक ने की थी अयोध्या में जन्म भूमी पर भगवान श्री राम का मंदर ना सिर्फ राश्टिय गौरों होगा बलकि वह श्री राम के आदर्शों का राश्ट्र मंदर होगा अव्वा महान संग कल्प पूरा होने जा रहा है आईए इस राम यग्य राश्ट्र यग्य में जिन ग्यात और अज्यात भारतियों ने अपनी आत्मा हुती दिये उनका पुन्य स्मरण कर उन्हें शत्भान जली थी दोस्तों अब आपको समझ तो आही गया होगा कि श्री राम को उन्हीं के देश में उनका मंदर बनाने के लिए कितने ही राम भक्तों ने बलिदान दिये हैं आप सभी से बस यही प्रार्थना है कि जब भी कभी श्री राम के उपक कोई बात आये तो उन राम भक्तों के बलिदान को मत भूल जाना अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्रिफया हमारे यूट्यूब चैनल आर बी टी जी व्लॉग को एक बार जरूर विजिट करें जै श्री राम